नमस्कार साथियों मैं योगिस जोसी और हम आर्पीसी असिस्टन्ट प्रोफेसर एक्जाम दोजार तेवीश के लिए तीसरा पेपर पढ़ रहे थे इस वीडियो में हम जिंजन टॉपिकों का रिवीजन करेंगे वो है इस वीडियो में हम राजिस्थान कलास अंस्कृति और इस वीडियो में पढ़ेंगे नेक्स्ट है राजिस्थान के भक्ती आंदोलन और सुफी आंदोलन इनके बारे में पढ़ेंगे नेक्स्ट है राजिस्थान के प्रमुक संतों के बारे में पढ़ेंगे राजिस्थान के लोग देवी तथा लोग देवताओं के बारे में इ मध्य पासान काल की, मध्य पासान काल की तीन सभीता है आपके कोर्स में है, पहली है निमभाहेडा, दूसरी बागोर, तीसी मंडिया, तो मध्य पासान काल को क्या भी का जाता है, लेट इस्टोनेज, क्या का जाता है, लेट इस्टोनेज का जाता है, मध्य पासान काल को, तो सबसे पहले जो सभीता चालू कर रहे है, वो है कौन सी बागोर सभीता, कौन सी बागोर सभीता, इंपर्टेंट है, पूछा जाता है, इससे प्रशन है, तो सबसे पहले हम देखत है भागोर सबीता कहा है वेलवाडा कोथारी नदी के किनारे परिस्टिट क्या है ये का मतलब क्या है कोथारी नदी के किनारे और M का मतलब है इसका उत्खनन का काम किसने किया था VN Mission है तो आपन को बागोर से बिता के लिए क्या याद रखना है BBCM क्या याद रखना है BBCM B का मतलब है बागोर से बिता दूसरे B का मतलब है भीलवाडा में C का मतलब है कोठारी नदी के किनारे और M का मतलब है इसका उत्खनन का काम किसने किये था Professor V.N. मिर्शन है तो बागोर से बेता कहा है बीलवाडा में है कोठारी नदी के किनारे है और इसका उत्खनन का काम किये था Professor V.N. मिर्शन है कि पॉचन की सम्भावना है कि । पुचा जा सकता है कि पुचा chine के प्राचिन तम सक्ष कहां से मिले है या वह मिले है बागोर से बेता में तो मध्य पाशानकाल से जो पहले थे वो ज्यादा तर मानों किस पर निर्वटता वो सिकार पर निर्वटता मध्य पाशानकाल आने पर वो दिरे-दिरे क्रिशी और पसुपालन की तरफ अग्विसर होने लगा तो पसु पालन और क्रिस्टी के जो प्राजित मुत्षाक्षी मिले है वो कहां से मिले है बागोर सिपिता से नेक्स्ट होई है बागोर सिपिता में उत्किनन का कार्य सबसे पहले किस ने किया वो है प्रोफेसर वी एन मिश्टन है कहा है बीलवाडा में है कोठारी नदी के किनारे और इसका उत्किनन किया दा प्रोफेसर वी एन मिश्टन है नेक्स्ट हम देखता है क्रिसी के प्राचिनतम सक्ष कहां से मिले है वो है बागोर सिपिता से याद दखना इंपर्टेंट है नेक्स्ट हम देखता है बागोर सिपिता से बड़ी मातरा में लगू पाशान उपकरन मिले है कहां से बागोर सिपिता से तो लगू पाशान उपकरन ये बताते है इसके निवासी आखे टक भी थे शिकार भी करते थे और दीरे दीरे पसुपालन और क्रिसी की तरब अग्र पासान उपकरण मिले है नेक्ष हम देखते हैं बागोर सबीता क्या है मध्य पासान कालीन सबीता का कहन रहे है तो आप से राइट रॉंग करके प्रशन पूच सकता है क्योंकि यह आपके और बीस्टी बोर्ड की किताब में यह सीदी लाइन डीवी है तो ऐसे राइट है या ये दोना याद रखनी है कि वागोर शबीता किसका है मध्य पासान का लिंट का इसक है differentiation पासान कालीन सभीता का कहने तो यह याद दखना है ने देखते हैं बागोर सभीता का काल कब से कब तक था वह यह पूचा जाता है कि महासतिया नामकिस्तान है वहां से कौन सी सभीता के उसस मिले है मिले है बागोर सभीता के उसस मिले है महासतिया नामकिस्तान से नेक्स हम देखते हैं यह तो कौन सी होगी बागोर सभीता मैं याद दखना लाइक बात कौन कौन सी थी वह देख लेते है एक वार वापिस वागोर सपिता में तो सबसे पहले तो क्या रख याद रखना है B, B, C, M ठीक है B से मतलब वागोर सपिता दूसरे B से मतलब कहां है वीलवाडा में C से कोठारी नदी के किनारे और इसका उत्रणन किया था कहां से मिले हैं, वागोर सपिता से वागोर सपिता मध्य पासान का लीन का कहना तो य च szcz भाहत रखना me कहां से हैं वागोर महीता से डीकता नीम भाम्ही हैडा सबीता कहां है है छिफ्टोड में है ऍबस्तैं से गोंजाली नधी है उसके पास इस्ते दारेश्वड नामगिस्तान से जो चैप्र प्राप्त होए वो किसी सभीता से संदित है। तो गुनजाली नदी है, उसके पास इसतित्त दारेश्वरिस्टान है, उससे जो चेल सित्र मिले है, वह कौन से सबीता से संबंदित है वह है निमबा हैडा सabitah से, नेक्ष्ण हम देखते है, निमबा तथा कदमाली नदी, के समीप इस्तित्त सबीता कौन सी है, निमबा इसके समीफ सब्हें जो सब्हेंटा वो कुंसी नीबहा है तो ये याद लखना है निस्ट प्राप्त सेल चित्रे वह भीम बैटह तो अलंपोड़ा की तरह परिषक्रत नहीं इस चीज को बढ़ाता है कि यह सबॉक्ता ब्हीम बैठें थी तो प्रगति होते है तो वह पर तो यह जो दारेश्वर से जो सेल चित्र मिले है वो परिश्क्रत नहीं है तो इसका मतलब क्या हुआ है यह बीम बैटका और अलमोडा से भी प्राचीन है तो यह याद लखनी है थोड़ी चीज है तो निमभा हेडा सिबिता में क्या है चितोड में है और इसका जो यह कहां से प्राप्त हुए दारेश्वा नामका क्रिस्तान से जो सेल्चित्र प्राप्त हुए वो कौंशी सभीता सी समदित है कंदमाली नदि के समय इस्तित्थ सभीता कौनसी है वह heeft दारेश्वा THISонов इस्तान से जो सेल desarroll प्राप्त ह हुए वह बीमपेट का त worn मांडिया सभीता थिर्चन मांडिया सभीता से किस प्रकार के उपकरन मिले है। तो यह आपके राजिश्तान की प्राचीन सभीता है। इसमें आपने कौनकोन सी पढ़ी बागोर सभीता निमभाहिडा और मढडिया सभीता मांडिया सभीता कहा है भीलवाडा मैं बनासनदी के किनारे इसकी कोज का काम के ता प्रॉपेसर वी आण मिश्र worldwide और ये मांडिया सभीता से माइक्रो लेतिया लगू पाशानकाली मेंबक सासक तो सबसे पहले हम जो चालू कर रह तो ये दूर चीज़े पूछी जाती है, एक तो अजमेर नगर किसने बसाया, अजमेर नगर बसाया अजयराज ने, और दूसरे पूछा जाता है, आना सगर जील का निर्मान किसने कराया, वो है अर्नो राज या आना जी ने, तो अजमेर नगर तो बसाया अजयराज ने, और जबकि आना सागर जील का निर्मान कराया वो करवाया अर्णो राद ने, नेक्ट देखते है कि पुसकर में वरह मंदिर का निर्मान भी किसने कराया था, अर्णो राद ने, अगला हम देखते है विग्रह राज चतुर्थ, विग्रह राज चतुर्थ को क्या भी का जाता है, दिली पर अधिकार करने वाला पहला चोहान सासक कौन था वो था विग्रह राज चतुर्थ यह वाला प्रशन भी आरेस प्री 2023 में पूछा गया है कि दिली पर अधिकार करने वाला पहला चोहान सासक कौन था वो था विग्रह राज चतुर्थ विग्रह राज चतुर्थ ने ह हरके ली नाटक की रत्ना की थी कौन से नाटक हरके ली नाटक की रत्चना की थी विग्रत राच चतुर्थ ने नेक्स्ट हम देखते हैं हरकेली नाटक की रतनागर के विग्रदात चतुर्थ ने क्या किया एक संस्क्रत पाट साला का निर्मान कराया और संस्क्रत पाट साला का निर्मान कहां पी करवाया अजमेर में करवाया और उसकी जो दिवारों पर है न हरकेली नाटक की लाई ने खुदवा दी, तो संस्कृत पाट साला का निर्मान किस ने कराया, विग्राद चतुर्थ ने कराया, कहां कराया, अजमेर में कराया, और इसकी दिवारों पर क्या खुदवाई, हरकेली नाटक की लाई ने बनवाया तो अड़ाई दिन का जो पड़ा कहां पस्तित है अजमेड में स्तित है यह वाला प्रिशन भी अभी ARI विसल डेव नाम था उसका और विसल देव रासों गोदति है और Satyaati रात्रों में में लिख्या और राजमती इंकी प्रेमय कता के बारे में था गया है अब मैं आ挺 to कौन से समबन दीत है वो है यहां कि मौंबध गॉरिख के साथ यूद लड़ा था वह रित्वी राद देखता है ने तो 2 युदि लड़े तो 1191 वाले य किसकी व कुषान की और तुरहान का दूसए उसमें किसकी Blick Short की दर्बान के मौनktor जो विद्वान थे वह ते विद्वा विध्यापति गौडध वागिश्वे कपकोzne विश्व रूप जनादन, चंदर बर्दाई, पृत्वी भढट, यह सभी पृत्वी राज चोहान के दरबार में दरबारी थे, नेक्ट देखते हैं चंदर बर्दाई ने क्या लेखा, पृत्वी राज रासो, तो यह तो क्या हो गया, सांबर के चोहान राजवंस, अब हम द अगला टॉपिक है उसमें भी पढ़ेंगे यहां पे भी पढ़ लेता है और आपका रिविजन हो जाएगा तो हमीर देव चुहान ने उन्होंने रंतंपूर परशासन कब से कब तक किया रंतंपूर परशासन हमीर देव चुहान दादा का नम थै। परमार सासक बोज़ को पराजित किया था ने परमार शासक बोज़ को पराजित किया था इसने सतंपूर पर करने का प्यास करिया लेकिन वो इस टाइम असफल रहा नेश्ट है कि मंगोल के सासक मुवमत सा तता कहबरू इन दोनों को आश्रत देने के कारण जो अलाओ दिन खिल जी नाराज हो गया तो किसको आश्रत देने के कारण जो अलाओ दिन खिल जी नाराज हो गया वो मंगोल के सासक मुमत सा तता कहबरू इन दोनों को सासन इन दोनों को क्या सरन देने के कारण अलाउदिन खिल जी नाराज हो गया किसे हमीर देव चोहान से नेक्ष्ट की 1299 में अलाउदिन खिल जी के किस सेनापती ने रंतंबोर के दुर्ग पर आकरमन किया तो वो अलाउदिन खिल जी ने अपने दो सेनापती का नाम किया एक तो उलुख खा दूसरे का नाम है नुश्रत खा इन दोनों को रंतंबोर पर आकरमन करने के लिए बेचा जिसमें से नुश्रत खा मारा गया तो आपके जो कॉलेज लेक्टरा 2020 का पेपर था उसमें पूचा गया था कि अलाउदिन खिल जी का कौन सा सेना नायक मारा गया था वो है नुश्रत खा मारा गया था ठीक है तो अलाउदिन खिल जी की साइट से तो दो ते उलुख खा और नुश्रत का जबकि हमीर देव च श्हां की और से घरमसियं हैं जिसमें भीमसय मारें घेंकिंगें इन क्रिफ्ण के को ऑफ कि ंस्श्धी के गुपत की सूतना किनों ने डी वह रणमल और रती घाल नम्ग अहग ते तहयँ सकता जोका डेए अलावदिन खिल जी को जिसके कारण, इन दोनों की पुत्रि पद्मला इन दोनों ने जलतुर कर दिया, और और रन ठुम्बोर पर अलावदिन खिल जी का अदिकार कब हो गया तेरा सो एक में, तो आपन से ये भी पूचा जाता है कि ये ना साल पूचे जाते है अलाओ दिन खिल जी ने कब को बाकरमन किये वो तो 1303 में कहां किया चितोड में 1308 में कहां किया वो सीवाना में 1311 में कहां किया वो किया जालोर में अक्रमन किया अलाओ दिन खिल जी ने देखते हैं रणतंबोर युद में अलाओदिन खिल जी का साथ आने वला जो इत्यास कार्थ वो कौन था वो था अमीर खुश्च्रो अमीर खुश्च्रो याद रखना है कि यह रणतंबोर के युद में या फिर चित्वर्ड पर जब युद किया था आकरमन किया था प्प्पुट्री आपने पुट्री पद्मला के लिए पद्मला तालाब का निर्माण कर चाया कभी किसके दरबार में था कोटी किस ने करवाया हमीर कि मित्यू के बाद रंधंबोर की चाहन साखा क्या होगी समाप्त होगी नेक्स्ट है हमीर महाकावी की रतना नयंचंद सूरी ने हमीर रासों की रतना जोद्रात ने रंधंबोर की कुंजी किसे का जाता है जाइन दूर को नेक्स्ट है हमीर ने अपने जीवन में कुल सतरा युद को मिवाड के सासक समर्ष सिंग को इन सभी को हमीर देव चारहान ने क्या किया था राजिस्तान का पहला जोहर कौन सा था राजिस्तान का जो पहला जोहर तो राजिस्तान का पहला जोहर हमीर की रानी रंग देवी और पुत्री पद्मला ने किया था राजिस्तान का पहला जो चुहान राजवंस कौन सा है जालोर का चुहान राजवंस इसके बारे में देखते हैं तो जालोर के चुहान वंस का जो संस्ता पकता वो कौन था कीरती पाल तो उपर वाले दो देखे हैं हमने की जो जो सांबर के चुहान वंस का संस्ता पकता वो गोईंद राज था जालोर क तो किर्ति पाल ने पर्मारो को पराष्ट करके जालोर पर अधिकार कर लिया था अब हम देखते हैं कान्हर देव चोहान कान्हर देव ने वह आपके मुगल राजपुत में भी पढ़ेंगे अगले टॉपिक में तो इसको देखता है कान्हर देव चोहान को तो कार्नट देव चौहान ने उसने जालोर पर सासन कब से कब किया 1305 से 1311 अब तक किया तो जालोर के सोंगराज चौहन थे कार्नट देव चौहान जालोर की कुंजी किसे का जाता था वो सिवाना को का जाता था जबकि रन्थंपोर की कुझी जाइन दूर को का जाता था, सिवाना का सासर कौन था, सातल देव था, भावले नामक एक सैनिक के विश्वास गात के कारण लाउदिन खिल जी का सिवाना पर विजय हो गया, तो सिवाना पर उसने अधिकार कब किया, 308 में किया था, लाउदिन बीका, तो सिवाना पर जब, सिवाना पर अधिकार कब हुआ, 1308 में, लेक्ष्टम देखते हैं, कारण देव चुहान, उन्होंने कब जालोर का सासर कब बना था, 1305 में बना था, लेक्ष्टम देखते हैं, कारण देव ने सोमनात मंदिर तोड़कर आ रही, अलाउदिन खि जी के एक सेना पती था, समस खां, समस खां को बना लिया था, तो कारण देव की सेना ने, अलाउदिन खिल जी के कौन से सेना नायक को बना लिया था, कारण देव की सेना ने, नेस्ट है कि अलाउदिन खिल जी का कौन सा सेना नायक, कारण देव को समझा बुजा करके दिली ले गया उसका नाम है एन उल मुल्क मुल्तानी है जो कि अलाउदिन खिल जी का सेना नायक था वो कार्णड देव को समझा बुचा करके दिली ले गया था नेक्स्ट है फिर वहाँ पर दिली में जा करके जो अलाउदिन खिल जी ने कार्णड देव से अपनी पुत्र वीरम द और जो दहिया सरकार B का नामक एक सेनानायक था उसने विश्वास गात किया जिसके कारण जालोर पर अलाओदिन खिलजी का अधिकार हुआ 1311 में, सिवाना पर हुआ था 1308 में, और चितोड पर हुआ था 1303 में, और जो रंधंपोर पर हुआ था 1301 में, यह यार रखना है, साल पूछे जाते हैं, तो यह तो क्या हो गया, जालोर का चुहान वंस, अब हम पढ़ते हैं, आमेर का कच्छवा वंस, आमेर के कच्छवा वंस को पढ़ते हैं, आमेर के कच्छवा वंस का संस्ता पकी से माना जाता है, दुलहराय को, दुलहराय ने डुनडाड के बड़ गु करके जो ठूंडाड के बढ़ घुच्वीड को हराया फिर निब उपने जमवा राम्गड करके única यह आपके मेना को इक हमार को प्राजित करके उसने आमिर को अपनी रातधानी बना है नार्ष्ट में Uz 2 male वह उवक यह तुक से इसलिए बिखार mobile पेला राजपुत साँल सकता कौूं था भार्मल उश्ना अपनी पुत्री हर्खा वाई लिए अकबर से करवा दिया बार्मल के पुत्र थे बघ्राजश उनके पत्ते का नाम था मान सीए नेस्ट हम देखते है भगवान दास अकबर ने भगवान दास को अमीर उल उम्रा की उपादी दी थी उनके पुत्र का नाम मान भाई था मान भाई का विवाह जांगीर से हुआ और जांगीर और मान भाई के एक पुत्र हुआ जिसका नाम था खुसरो नेच्ट हम दिखते हैं अकबर नै बगवान दास को पंजब सुबे का सुबेदार बनाया और उसकी मित्यू लाश्ट में पंजब में ही थी कहा हुई थी लाहोर मेंए विटी नेक्स्ट है मान्सिय की बात करते हम तो मान्सिय को अकबर ने 7000 का मनसब तता फरजंद का मतलब होता है बेटा तो इस फरजंद की उपादि दी तो 7000 की उपादि 7000 का जो मनसब है वो उस टाइम बहुत ही कम लोगों को दिया जाता था तो मान सिंग को अकबर ने कितने 7000 का मंसब दिया था तो यह पूछा जाता है कि 7000 का मंसब दिया था किसे मान सिय को नेस्ट है कि मानसियें को काबूल का बंगाल का तथा बिहार पहले बिहार में क्या भी आता था उडिसा भी आता था तो काबूल बंगाल तथा बिहार का सुबेदार बनाया गया था और मानसियें ने इन तीनों जगाओ पर विद्रहों को दबाया था मानसियां की रानी कंकावती ने अपने पुत्र जगत शियां की याद में जगत सिरो मनी मंदिर कहां पेशती ते जयपुर में मुझा राजा जैसी है मिर्चा राजा जैसी ने तीन मुगल सास्कों का उन्होंने शासन देखा कौन-कौन से जहांगीर, साजा और औरंग जैब फुल्पनेशाज़ुआ कई च्राँ कुन देखा है तुम सिवा जी को पुरंदर की संदी करने के लिए राजी करने वाला सासक कौन था वो था मिर्जा राजा जैसी है इंप्रोटेंट है पूछा जाता है कि शिवा जी को पुरेंदर की संदी करने के लिए राजी करने वाला सासक था मिर्जा राजा जैसी है था नेकिन जो है एक मुहमत सा आता है बाद में ठीक है मुहमत सा वो मिट्जा राजा जैसी के दर्बार में नहीं है वो है किनके सवाई जैसी के दर्बार में ठीक है यह वाला भी प्री में पूछ गया है तो सवाई के दरवार में था में पूबस साथ चित्र कार नेक्टम 'M देखते सवाई को क्या लिएचिय को क्या भी का जिता है इनका असली नाम था जैशिय सेकंड नाम था सवाई झैश्य का और बैग apresent की इस्तापन था इसदेश में जैพुर कि वास्तुकार है को पिद्धे विध्यादर पटाचार्य सवाई जय स्य का असली नाम था जैस्य धित्या सवाई जैसे को सवाई की उपादी किसने दिती वो दिती औरंग जेब ने उनको सवाई की उपादी दिती उनका असली नाम तो था जैसे दिती और उसको सवाई की उपादी दिती औरंग जेब ने औरंग जेब की मित्यों के बाद औरंग जेब के पुत्रों में उत्रा दिका युद्ध हुआ उसमें कौन जीता बेटा था मुध्यम वह जीता उसने बहुत दूर्शा ओर दिल डिली पर शासन किया पर उस यह दिद्र को पहले क्या कर दिया जैपुर की राज गरदी से एटा दिया थी शसले बागता टाना मिर तो यह आप से प्रशन पूछे जाते की कौन सा नाम रखा गया था पूछे चाते हैं जैसे खिस्थ्रा बाद नाम गिसका रखा गया था छितो ररक तो जplease खार घंush जैसे की जलालाबाद जलालाबाद नाम किसका रहोत तो ऊसका नाम रख दिया जलालाबाद यह व can औरसम Brennan अभी पर वी ऐसली ग्रेंट ग्रेड एक करिफेंट मॉमिल अबाद मॉमिलाबाद नम किसका रखा गया अमिर का हृमेर्त हृम तर द्रढ्रा किसमें था वो रखा था मोज्यम या बाहदूर वॉतियर नम तो किसमें था Share स्वाई जैसी है उन्होंने साथ मुगल सास्कों का साशन देखा था सवाई जैसी ने तीन मुगल सास्कों का साहाँ जांगीर और औरंग्जेब का अब हम पड़ है सवाई जैसी ने साथ मुगल सासकों का सासन देखा था नियाश्ट है हुड़ा समेलन , हुड़ा समेलन कब हुआ? 17 जुलाई 1734 हुआ 143o समेलन कब हुआ? 17 जुलाई 1734 shameless बुलाए था, सवाई- समयन बुलाया क्यूचिने नंए के लिए राजपूत सासुकों का एक सम्मिलन बुलाए था तो उसे क्या कहता है हुड़ा सम्मिलन तो मराटो का जब आक्रमन बढ़ गया तो सवाई जैसी ने एक सम्मिलन बुलाए जैसे कहा जाता है हुड़ा सम्मिलन इसका उद्धिश क्या था मराटो के विरुद मेकिक चिटोड मानमौरी तो쉽ा था चिटोड पर अधिकार किया था नेक्स्ट हम दिखते है जैत्रसीन, जैत्रसीन ने भूताला का यूद लड़ा था और भूताला का यूद किंगिर के बीच में वता जैत्रसीन और इलतुत मिस इन दोनों के बीच में वता भूताला का यूद नेक्स्ट हम देखते हैं रावल दतन सियंग, कौन है रावल दतन सियंग, रावल दतन सियंग ने मिवाड पर सासन किया तेरा सो दो से तेरा सो तीन तक ही किया था, नेक्स्ट है कि रावल दतन सियंग चितोड की गद्धी पर बैठे कब ते तेरा सो दो में और तेरा सो तीन म अक्रमन ही कर दिया था सुशंश की नदियों की किनारे पर इस्तित्त इएं वह गंबीरी और बेड़ेस नदियों सेनातीवियों पत्त किस की सेना में थे में की लावफिर सईद वी अखिलजी के खिलाब जैमल यूरे पूछा जाता है तो यहाँ और बादल किसकी सहना में थे दतन सिंग्की में ज्यमल पता किसकी सेना में थे उदेसएं कि नेक्टे जटा व कूंपा किसकी सेना में थे माँ देगी एक नेक्टे अल़ाउदिन खिल जी ने चित्टोड पर अक्रमन किया देखो करम लिखावा यह 301 में रंधंबोर पे, 303 में चित्तोड पे, 308 में सिवाना पे, 311 में जालोर पे, तो चित्तोड का पहला साका कौन सा था, वो है रावल रतन सिंग के समय हुआ, अलावदिन खिल जी ने जब चित्तोड पर आकरमन किया तब, और राजिस्तान का पूदले तो वो है कौन सा सा ओर साका था वो है हमीर की राणी रंगेवी द्वार किया गया था छो नेक्स हम देखते हैं जड तो जब विजए हो गई तो विजए के बाद अलाओदिन खिल जी ने चित्टुड का नाम गया रखा, खिजराबाद रखा, सीवाना का नाम रख दिया, खेराबाद, जालोर का नाम रख दिया, जलालाबाद रख दिया नेश्ट है पदमावद, पदमावद किसने लिखी वलिखी मलिक मुमत जायसी ने, मेवाड में जो गुहिलवंस है, उसकी कितनी साकाई हो थी, मेवाड में गुहिलवंस की कितनी साकाई थी, दो साकाई थी, एक तो कौन सी रावल साका और दूसी राणा साका, मेवाड में सकते रावल गतन सिंग हैं 120 पर आकर्मन करते हैं अलाउदीन किलजी के साथ कौन सा इत्याज कार ता मे अमीर क्षरो में खुष रग्रव्शत की सात्थ चितोड भी गया और रंतंपोर इसमें अलावदिन खिल्ची के चितोड़ पर आक्रमन का वर्णन है नेक्ष्ट हम देखते है राणा हमीर उन्होंने क्या है मेवाड में गुईल वंस की सिसो दिया साखा की इस्तापना की तो रावल दृतन सी है तो रावल दृतन सी है रावल साखा के इंतिम सा सकते बाद मे जो सिसो दिया साखा या नाना साखा है उसकी इस्तापना किनों ने की राणा हमीर ने की तो रावल दृतन क cheddar का विसम गार्टी पंचे नन बीका जाता है और हमीर के बाद में आग्ए माराना लाखा मारा लाखा के समय जावर से शेक्या है चान्दी की खाने राप्त वही थ ता और किस के उपलक्स में कराया था मालवा विजे के उपलक्स में नेश्ट हम दिखते है कुमबा ने सारंगपुर के युद में मालवा के साथ सक मुमत खिलजी प्रतम को हराया तो मुमत खिलजी प्रतम को हराया किसने था वो है माराना कुमबा ने नेश्ट है कि माराना कु कौन से है वह है संगीत राज संगीत मिमासा तता सूट प्रबन तो संगीत राज संगीत मिमासा तता सूट प्रबन क्या है संगीत से संबंदित ग्रंत है जो कि माराना कुमबा ने लिखेते तो संगीत राज संगीत मिमासा और सूट प्रबन नेक्ष्टम देखते हैं मिवाड माराना प्रताप आपके मुगल दाद पुर्ती रोद में है माराना प्रताप की माता का नाम जयवंता भाई था था नेक्स्ट है माराना प्रताब का रात तिलग कब हुआ 28 फरवरी 1522 में हुआ तो जब इनका रात तिलग हुआ जब इनकी आयू कितनी थी 32 और माराना प्रताब का जो रात तिलग हुआ था वो कहां हुआ था गोगुंदा में कहां हुआ था गोगुंदा में हुआ था माराना आकबर का नागोर दर्बार कबले का 1570 में लगा था अपरने जो महारानाप्रिताप के पास अपने 4 पृती नेदी बेजे तो वो कौन-कौन से तो पूछा जाता है पराशन ए पहला है जलाल झाल थोल ने अकबर ने अक्बर्मारा नापरताब के साथ अपने चार प्रेती निदी बेजे राशन प choreography vide ऋ से एक तो एक तो है जलाल खांद दूसरे मासा है ते भग्वा invites तो से तो अकबर ने वाराणा प तो ये चार अपने प्रतिन निदी बेजे थे तो ऐसे याद करेंगे एक बहुतर तीन तेहुतर तो एक तो किसमे बेजे था उनिस सो बहुतर पंदा सो बहुतर में और तीन बेजे थे पंदा सो तहतर में बेजे थे तो एक बहुतर तीन तेहुतर तो जलाल खा बेजे था शाउन्दि बनाने कि योदना किस खिलीए में बनाईगी मैकजिन के दुड़ में बनाया गईएनि Hampy cens दुड़ को अपना सस्ताला गार मैक जिन के दुड़ का हट यूदा को हुआ हाकीम शूर्थ जो हल्दीगाटी के यूद में है, आकीम का शूर्थ तो किस कि तरब से लड़ेते, प्रताब की तरब से, जबके आसब लड़ा था, अकबर की तरब से तो हल्दीगाटी का यूद गवा अठारा जून वंडाशो च्छेतर को गवा और इसमें आकीम खा लड़ा था प्डुताप की तरब से और असब खा लड़ा था अकबर की तरब से लिए कंदेडài के यूद में बाग लीये ता बडायू हुनी ने अलिगाटी यूद में भाग लिये ता अक्बर तर्टिक के युद के बाद अकबर ने तीन बार सावाज खान को बिजा और एक बार इसको बिजा अब्दुल रहीम खानखाना को बिजा ने के लिए। नेक्स्टम देखते है जैम स्टोड है उन्होंने हल्दीगाटी के युद को कहां मेवाड की थर्मोपली और दिवेर के युद को कहां मेवाड का मेराथन तो मेवाड की थर्मोपली तो हल्दीगाटी का युद है और मेवाड का मेराथन कौन सा है वह है दिवेर का युद तो टुकडे में काट दिया था नेक्ष्ट है दीवेर के युद में मुगल सेना पती कौन था वो था सुल्तान खाँ और इधर की जो माराना प्रताप की साइट से कौन था वो था अमर से नेक्ष्ट हम देखते हैं प्रताप ने अपनी राददानी किसे बनायता चावंड को चावंड में मिश्ट के विद्वान चक्रपानी मिष्ट किसके दर्बार में थे राना प्रताप के दर्बार में संस्क्रत के विद्वान चक्रपाणी मिर्ष्र किसके दर्बार में थे राणा प्रताब के दर्बार में निशार्दी चित्रकार किसके दर्बार में थे राणा प्रताब के दर्बार में थे निशार्दी चित्रकार किसके दर्बार में थे राणा प्रताब के दर्बार में थे देखते हैं कि राणा प्रताप कि किसे का जटा है वामासा को राणा प्रताप ने रादानी किसे बनाया कुंबलगड और चावंड को बनाया तो मैं किया है चावंड एक किसे बनाया किसे का जटा जटाता है तो इसको ऐसे आपके डख सक्ते है तो खम नोर में क्या रहा है नोर तो नोर से मिलता जुलता संद क्या था नीर और नीर का प्रियायły वाची है जल तो इस फजल में क्या रहा है ? जल तो इस तड़ से याद रख सकते हैं कि खम्नुर का युद कहा था नेश्ट आ माराणा राज्फ übrigens माराना राज सियं कहां के सा सकते मेवाड के किसंगड की राजकुमारी चारुमती से विवा के कारण माराना राज सियं का किसे औरंग जेब से मन मुटा हो गया तो माराना राज सियं ने चारुमती से विवा कर दिया जिससे औरंग जेब उनसे नाराज हो गया था नेश्ट है माराना राजसी ने गोमती नदी का पानी रोक कर कांक्रोली में राजसमन जील का निर्मान करवाया तो राजसमन जील का निर्मान किसने कराया माराना राजसी ने और ये पूछे जाता है कि कौन सी नदी का पानी रोक कर करवाया वो है गोमती नदी का पानी रोग कर नेक्स्ट है राजसमन जील पर ये किस्ता ने नो चोकिया नो चोकिया पर 25 सीला लेखो पर मेवाड का इतियास लिखावाई इसे क्या कहा जाता है राजप्रसस्ती तो राजप्रसस्ती क्या है ये राज समन्स, जील की 9 चोक्यों पर बना ओऊंगे, 25 ऺटीस शिला लेकोपर मिवाज का 10 लिखा वाए, इसे ही कहते है राज प्रसेस्ती, और राज प्रसेस्ती की जो निर्मान किसने करवाया, माराना राज सी ने कराए और इसकी राज प्रसेस्ती की रज्तना किसने किती वह है, रंचोड बटने, नेक्स पं दिखते हैं, माराना राज स्ची ने कौंसे मंदिर का निर्मान कराया, और त्वार का बहुता है, मेवाड ने ओंस, अब हम देखते हैं, मारवाड का राफोड उंस, नेक्स्ट है मारवाड के राठोड वंस का संस्तापक था राव सिहा तो राव चुंडा ने मंदोर पर अधिकार करके मंदोर को अपनी राध्दानी बनाया तो सबसे पहले मंदोर पर अधिकार करने वाला जो राठोड सासक कौन था वो था राव चुंडा नेस्ट है राव जोधा राव जोधा ने कौन सा नगर बसाया जोधपूर नगर बसाया और राव जोधा ने मेरांगट दूर्ग का निर्मान कराया मेरांगट दूर्ग कौन सी पहाड़ी पर है वो है चेडिया टूक पहाड़ी परिस्तिते मालर देव 531 1562 तक शासन नहां किया तकी। उमादे को वो मालडव की पतने थी और वो जैसलमेर के राजा लूनकरन की पुत्रि थी तो जेता वो कूंपा किस और से लड़ेते शेरसा नहीं ऐसे कहा कि मैं बट्धी बड हमेते के लिए हिंदुस्तान की बाद साथ खो देता हो है गिरी सुमेल के युद के बाद सिर्शा ने का कि मैं मुठी वर बाद्दे के लिए हिंदुस्तान की बाद साथ खो देता नेस्ट है माल देव खानवा के युद में राणा सांगा की तरप से लडेते नेस्ट है रूठी रानी रूठी रानी किने का जता है उमा दे को का जता है जो की माल देव की पतनी थी वो राव लून करन की बेटी थी वो किसी बात के कारण माल देव से नाराजोगी और अपनी नेश्ट मालदेव ने मेड़ता के विरंदेव तथा विकानेयर के रावजेटसी को मालदेव ने पोकरण मालकोट तथा सोज़त में लटेव को अपने जीवन में बावन युद लटे थे माल देव को हिंदु बाट्शा की पदवी दी गये थी नेट चंदसयन चंदसयन भी आपके मुगल राजपुद प्रतिरोध में है चंदसयन में है वह कहां के राजा थे मारवाद के चंद्रसेयन का जन्म हुआ 16 जुलाई 1541 को इनके पिता मालदेव थे ये मालदेव के तीशे नुमबर वाले पुत्र थे मालदेव अपने पहले दो पुत्रों से संतुष्ट नहीं थे इसलिए उन्होंने चंद्रसेयन को राजा बनाया चंद्रसेयन की माता का नाम था स्वरूपदे चंद्रसेयन मालदेव के तीश्रे पुत्र थे पहले दो पुत्रों से वो संतुष्ट नहीं थे इसलिए तीश्रे पुत्रों को राजा बनाया तो पहले दो पुत्रों क्या होगे चंदसेंद से नारा जोगे और वो अकबर के सरण में चले गे तो अकबर ने हुसेयन कुली खा के नेतर्तुमें सैना बेजी और जोदपूर के खिले पर अधिकार कर लिया नियास्टा की चंदसेंद ने फिर कहां पर शरण ली तो वो जोटपूर का अधिकारी किसम किया था तो किसने वह किया था चंदसेन कि संवाधा है चंदरसेन की संवाधि पी चंद्रसेन की समाधि का है डिक्स का कहा जता है एya sil मित्य। के बाद अक्बर ने उनके बड़े अक्बर और का जोध्पूर का राजा बनाया और उनकी पुत्री जगत गोसाई का विवाद जहांगिस्टे कर आये तो चन्द से Lewis की मित्य। मित्य। इसका विवाद जहांगिस्ते कर वा दिया। Next हम दिखते हैं प्रताप का पुदोगामी या मेवाड का माराना प्रताप किसे का जता है वो का जता है चंदरसेन को चंदरसेन ने कहाँ पे सरन लीती वो है बादराजुन और सिवाना इंडो जगाँ पे सरन लीती सूख राज, देविदास तता सूजा ये सब क्या थे? चंदसेन के साथी थे, चंदसेन द्वारा लूट पाड़ करने से जो मारवाड के लोग चंदसेन से नाराज होगे थे, ये भी इनकी परा, चंदसेन से नाराज होने का प्रमुक कारण था, तो चंदसेन से नाराज होने का प्रमुक कारण क्या था कि, वहां की लोगों का क्यो यह प्रश्ण पूछा जाता है कि सहाजा ने औरंग जेब का विद्रो को दमन करने के लिए किसे बिचाता माराना जस्वन सिंग प्रथम को जस्वन सिय ने धर्मत जो की MP में है इसके युद में दारा का साथ दिया था तो मूनोत नैंसी जो कि किसके दर्बार में थे वो थे सून के दर्वार में तो मूनोत नैंसी किसिक जस्वन सिय प्रथम के दर्पार में थे नेक्स्ट हम देखते हैं विका देखी का राठ草्टर ड्राज्वन सु देखते अ तो सबसे पहले आगे राव बीका राव बीका जो की किसके राव जोदा के पुत्र थे उन्होंने किसकी बीका नेर किस्था अपना किती बीका नेर किस्था अपना किस ने किती राव बीका ने जो की राव जोदा के पुत्र थे राव बीका ने किसके करणी माता मंदिर का निर सबसक्राइब लूनकारन सर जहील तो खानवा के युद खानवा के युद कब हुआ था पंदासो सत्ताइस में राणा सांगा की और से भाग लिया था तो राव कल्यान मल ने खानवा के युद में जो की पंदासो सत्ताइस में हुआ था उसमें राणा सांगा की और से भाग लिया था किसने राव कल्यान मल ने नेक्ष्ट हम देखते हैं, पंद़ा सो सित्र में, अक्बर के नागोर दर्बार में उपस्तितो कर उसकी अद्धिनदा स्वीकार कर ली दी, तो राव कलियान मल का ही पुत्र था, तो राव कलियान मलक के दो पुत्त थे एक तो रायसी और दूसरा पृत्री राज राठोड रायसी तो बाद में जाकर किया बना राजा बना और पृत्री राज राठोड है वो अक्पर का दर्बारी कवी बना नेश्ट हम देखते है रायसीय ने कौन से जुनागड किले का निर्मान कराया बीका ने सहर तो किसने बसाया था वो है राव बीका जबकि जुनागड किले का निर्मान करवाया था वो है रायसीय नेश्ट है जो जुनागड किले पर जैमल वो पत्ता की मूर्तिया किसने लग सबाए राउदे करन से नागोर के बीच में और नागोर मतिरे की राड युद हुआ किस किस के बीछ में वह वहा भीकानेर के करन सी और नागर के अमर्शीय'm के बीछ में तो मैं उसल्ट में क्या च्छरह का गया मंग बात्साली गंगर यह कंती急- solots का समद्थ एक मारवाड्य पर्रमु राजवनज्ट मगल राजबुत है, प्रति रोध हम प्रति रोध हम क्या सबीके मुगल है यह आपके प्रमुक राजवंस में कवर हो गया है ठीक है मुगल राजवनस वाला टॉपिक है वह आपके अभी हमने मंनें पढ़ लिया है रावल रतं सिंग्छ पढ़ लिया हमीर handicap 的 चंडषय कं आप डूऊ है हमने ठीक है तो यह सब चीज़ आफ प्र पर लिए तो रावल द्रतन से हैं पड़ लिया है इसमें पड़ लिया है यह सब है यह इसमें कवर कर लिया है माराना पताप और यह सब अगला टॉपिक है वह चालू करते हैं अगला टॉपिक है राज मद्यकालीन राजेस्थान में बक्ति एयों सूफी आंदोलन तो इसमें जो आपके सेलेबस में वो है वो तीन दिये गए है एक तो मेरा भाई दूशा दादू दियाल तीशा है ख्वाजा मोहिनु दिन चिस्ति मेरा भाई दादू दियाल तता ख्व कहार किसा सकते हैं मेरा भाई का व्यारा राणा सांगा के बडे पुत्वर बोजरात से हुआ । नेक्स्टा की मीरा के देवर जो विक्रमा देते था, मीरा के देवर का नाम कहा था मिक्र विक्रमा देते, उन्होंने मीरा भाई को जर देकर मरवाने का प्रेयास करिया, तो इससे दुखी होकर मीरा भाई कहां चली कि वरंदावन और बाद में कहां चली कि द्वार का और मीरा भाई का अंतिम समय कहां बीता द्वारिका में बीता नेक्ष्टर की दासी मत का समद किसे है वह है मीरा भाई से मीरा भाई के पद क्या खेलाते है हरजस मीरा भाई की रचना है क्या कौन कौन सी है गीत गोविंड ठीका राग गोविंड पदावली नर्शी जीरो मायरो सत्य वामा जीनु रूसन्ट और मीरा भाई की मित्यू कभी 1547 में द्वारका के रंचोड मंदिर में वी नेक्ष्ट है दादू देयल का जन्म गवा 1544 में अहमदाबाद में हुआ नेक्ष्ट है 1578 में दादू कहां आ गए सांबर आगे और दुनिये का काम प्रारम किया नेक्ष्ट हम देखते है बाद में वो कहांगे अमिर चले गए और 14 वर्ष्ट तक अमिर रही तो अमिर रही 14 वर्ष्ट है मैं और टो पहले तो कहां लिए मैं जनम वा सांबर के बाद में इसें तित दादुपंद की प्रमुक गद्धी कहां पर इस्तित है वो है नारायना जैपुर में इस्तित है दादुदेयल के कुल शिष्य कितने है एक सो बावन जिसमें से बावन शिष्य है वो मुख्य है उन्हें क्या का जाता है दादुदेयल के प्रमुक शिष्य कौन कौन से है वो रजजब जी जीवन बर दुले के वेश में रहे नाम माला परिचे का अंग इन सभी की रतना किती दादू के दयाल ने नेश्ट है दादू दयाल के उपदेश किस बासा में है दुनडाडी बासा में होता है या फिर डुनडाडी ऑप्शन में नहीं हो तो सद्दू कड़ी या सरल बासा में है नेश्ट है दादू पंत की कितनी उपसाकाई है पांच उपसाकाई है पहली कौन सी है खालसा फिर न बनवारी जी विरक्त साका के गुमकत दादू पंथी है और खाकी साका में कौन आते है वो है सरीर पर बस्म लगाने ओले तथा जटा दारन करने ओले आते है नेश्टम देखते है दादू पंथ की कौन सी साखा का मुख्य केंडर नरेना जयवपूर में तो नरेना जयवपुर में जो कौन सी साखा है उसका कहने रहे है वो है खाल सा साखा का कहने रहे है नेश्ट हम देखते है ज्यान समुंद्र बावनी रामची अंटक इन सभी के रचना करने वाले जो सुन्दर दास जी है वो किसके सिर्षे थे वो थे दादू देयाल के और ही लोगी रचना करने वाले जो बालिन दास जी है वो किसके सिर्षे थे दादू देयाल के नेश्ट है दादू पंत का सत्संग इस्थल क्या कहलाता है वह अलग दरीवा दादू पंत का सत्संग इस्थल कहलाता है अलग दरीवा नेश्ट है किस संप्रदाय के लोग मिलन दादु देयाल के से। 1603 इसवी में, नरेना जैपूर में हुई। नेस्ट है दादू का पार्थिव सरीर कहां पर रखा गया है वो है बेराना की पहाडी के नीचे दादू खोल नामक इस्तान पर रखा गया है तो दादू देयल का जो पार्थिव सरीर है वो कहां रखा गया है बेराना की पहाडी के नीचे दादू खोल नामक इस्तान पर तो वह कौन थे गरीब दाश जी जिन्हें दादू के निदन के पिस्चात दादू पुंत का उत्रा दिकारी बनाया गया नेक्स्ट हम देखते हैं खाजा मुहिनुदिन चिस्टी भारत कब आए 1192 इस्वी में वह मौमत कोरी के साथ में भारत आयते नेक्स्ट है दादू क्या खाजा मुहिनुदिन चिस्टी बारत आने से पूर्व रहते थे वा रहते थे एडरन में इरान में उनका जेन्मगा था और वहांपर रहते थे गहांता राच खा seguir फॉईंदीन कि जब भारत आै तो बारत में सासंथ hardships का नेक्स्ट है फाजा साहब गरीब निवाज किसे कहता था खाजा मोहिन दीन चि शरी को खाजस जमेर में बस गए और इनकी दर्गा ऍलका को क्या का चाता है अले से पांद loо बच्छ के जिस्थ पोपनाम है खाजसाब और गरीब नवाज था का ऐ स्लामिक कलेंडर की रजजब मा molecular की पहली से चट्टी तारिक को लगता है, ऐसे कौन से राजपूद्च आ सकते जिन्होंने दर्गा सरिप केलिए गाउं भैट किये, वह है मेवाड के जगत्षीं और तथा अजित्षीं, तो एक है मेवाड के जगत्षीं और दूसरे अजित्षीं और इंदोनोंने क्या किया, ज तो दर्गा शरीप के लिए काव भेट किये नेक्स्ट है खाजा मुहिनुदिन चस्ति के गुरु कौन है तो खाजा मुहिनुदिन चस्ति के गुरु थे हजरत सेख उस्मान हारोनी कौन है हजरत सेख उस्मान हारोनी खाजा मुहिनुदिन चस्ति के गुरु थे हजरत सेख उस नागोरी turnsshet के सिसे जिन्होंने की नागोर के सब्सक्राइब बनाया है in रख का रख का नंबे व्योग के बाद्ज मिलने वाले जो फ़सी होती हैं उसे क्या कहा जाता है नेकित्षे कने सूपी किस वर्ट से बना है सब वर्ट से ठीक है सूफी बना है सब सब से और जो सूफी है सूफी का मतलब है उनी सफेद कपड़ा पहनने वाले लोग नेक्स्ट है चिस्ती सिलसले में संगीत को ईश्वर प्राप्ति का प्रमुक साधन माना जाता है अब जो हम अगले टॉपिक पढ़ेंगे उसका नाम है राजिस्तान के प्रमुक संत क्या है राजिस्तान के प्रमुक संत आपके जो सेलेबस में वो है धन्ना, पीपा, हरीदाश जी, जसना जी, रामदेव जी, गोगा जी, तेजा जी, पाबु जी और मलीना जी ये आपके से पहले देख्थे है संत धन्ना, संत धन्ना है उनका जन्म कभवा चॉकदा सु पंदाश 9.100 में टोक के दुवन गाओं में हुआ, एक जय परिवार में हुआ, नेक्ष्ट हम दिखते है राजिस्तान में तार्मिक अंदुरलन का जो स्री गनेष किसने किया था संत दन्ना दे पीपा, यह दोनों रामनंद के सिसी थे, तो रामनंद के सिसी कौन, कौन से थे, एक तो धना और दूसे पीपा, नहीं अने की धना और पीपा, इन दोनों ने ग्रहतत जीवन में तुन वे रहते वे बक्ति की थी, संत पीपा, पीपा का जन्द 1425 इसवी में वदा और ये खीची राजपूत थे ऐसे कौन से संत थे जो कि पहले सासक थे और बाद में संत बन गए वो थे संत पीपा, संत पीपा गावरोन जालावर के सासक थे और बाद में वो संत बन गए थे तो पीपा ने टोडा टोग के उसके सासक सूर 간 को भी अपना सिश बना लिया था, नियास्ट म देखते है संथ पीपा का मंदर कहा है, संध़री बाड मेर मेर में है, संथ पीपा के अनूयाई कों है, दर्जी समाज के लोग है, नेस्ट है चिताउनी या साखिया ये दोने क्या है पीपा द्वारा हैस्त लिकित ग्रंत है किस संत ने दिल्ली के सासर फिरोद तुगलग को युद में हरायता वो है संत पीपा संथ पीपा ने दिल्ली के सासर जो फिरोद तुग लगे उनको युद में हराय था संथ पीपा वो निर्गुन विचारदारा से संबन दिते संथ पीपा की पत्नी उनका नाम खेता सीता वो भी उनके साथ ग्रैस्ट आश्ट्रम को छोड़ करके संथ जीवन जीने लगी संथ हरीदास जी उनका जन्र कब हुआ 1425 इसवी में हुआ और दीडवाना के कापड़ोद गाओं में हुआ था हरीदास जी ने निरंजनी संप्रदाई के इस्थापना की थी हरीदास जी का प्रारंबिक पेशा क्या था लूट पार्ट करना निरंजनी संप्रदाय में जो परमात्मा को का जाता है अलग निरंजन या हरी निरंजन मंत्र राजप्रकास या हरी पुरुस की वानी इसमें ये किनके उपदेश संकलित है ये है संत हरी दास जी के słuों मंत्र राजप्र कास और री पुरुष की वाणी इन दोनों में किछ के उपदेश है हुआ हारीदाश जी के उपदेश है । हरी दाष जी के नेस्ट है हरी दाष जी की मित्ज्य होगी 4543 सीस्वी में, १ीडवाणा में नेयक्सट रहा, जस्नात जी का जन्म हुआ 1420 सिन्वी में, कततरिया सर भीका नेर में हुआ, जस्नात जी जाड परिवार से संबंद देते 242 की आयू में इन्नों ने सन्यास ले लिया, जस्नात जी ने बारा वर्सьा तक तपच्या काहं की थी गोरख मालिया भीका नेर में, ज जसनाच जी निर्गुन भक्ती से संबन देते हैं, जसनाच जी ने कौन से पंत की स्थापना की, जसनाच जी ने कहां पर की कतरिया सर भीका नेर में, तो जसनाच जी को कतरिया सर के पास भूमी प्रदाम की थी, तो कतरिया सर के पास भूमी जसनाच जी को किसने दीती वो दीती सिकंदर लोदी नेप जसनाची संफरदाय में कितने नियम है 36 नियम है ये पूछा जाता है कि जसनाची संफरदाय में किया जाता है ये जसनाथ जी संफ्रत दायं दौरा या एक से प्रभावित थे गोरक नांजिंसे प्रभावित थे नैस्टा कि simpler si में जसनात जी तथा जंबो जी का परस पर मिलन हुआ तो वो दुनों आपस में मिलेते और उन्हों ने एक दूसरे से वारता लाप किया और नेश्ट हम देखते हैं जसनाती संप्रदाई की प्रमुख पीट कहां पर स्ठित है में लिखमा दे सर्कूना सर्मा ले बंबलू लिखमा दे सर्कूमार लिख माशरल्मासर फीडे में जसनाती संप्रदाई की पर संप्रदाई की अण्य नेश्ट हम देखते हैं जसनाती संप्रदाई के अनुयाई ने안 Character हम रां देुा बाड़ में हुआ रामदेव जी पत्नि का नाम था नेइतल दे गआ ये गए इन경 के द्वारा की जोय, आलियापंद कहा था? मखैसे रामदेव जी ञाए कोन्य नित्पे का परियोग होता है? मंजीरे का नेश्ट रामदेव जी किनके समकालिन थे मलीनाच जी के रामदेव जी के मंदिर क्या कहलाते है देवल या देवरा कहलाते है रामदेव जी ने जीवित समाधी ली थी 1488 निश्वी में नेजा क्या है रामदेव जी की जो पंच रंगी द्वजा है वो नेजा कहला छेन मंंदिरय में डेन मंदिर देखते हैघ्यक किसे का जाता है, यह कहा जता है, पतनी का नाम क्या था केमल दे और जो की पाबु जी की बती जी थी दिली के सिल्टान फिरोज साह से युद किस ने किया था गोगा जी ने किया था गोगा जी ने दिली के सिल्टान फिरोज साह से युद किया था नोग आठो वाली गोगा राखडी किसे बांदी जाती है हल तता हाली को उनकी रक्षा के लिए बांदी जाती है नेक्ट है गोगा जी के मेले कहां लगता है गोगा मेडी हन्मानगट में तरथा गोगा जी की ओल्डी सांचोर में गोगा जी के मेले लगता है बिठ्टु मिहा के रावले में किसकी वहदूरी के बारे में बताया गया है गोगा जी की नेक्ट है तेजा जी, तेजा जी का जन्म हुआ, खड़नाल नागोर में हुआ, 1073 इस्वी में, तेजा जी के पिता ताहड जी और था माता का नाम रामकूरी था, तेजा जी की पतनी का नाम पेमल, और तेजा जी का सुसुराल कहां था, पनेर में था, लाचा गुजरी की गा प्रप्डण्स का चेत्र आपंस को दिखाया जाये तो वह किसा चेत्र है तेजा जी कँडैट चेजा जी को और कि तेजा जी की तेजा जी के चब रे को क्या का जाता है थान और तेजा जी के पुजारी को का जाता है गोडला नेस्ट तेजा जी के मंदिर कहां इस्तित है पर्बत्सर नागोर और बासी दुगारी बुंदी में इस्तित है तेजा जी के मित्यू कवा कहा हुई दी सुरसुरा किसंगड में हुई नेस्ट तेजा जी और गोगा जी इन दोनों को सापो के देवता कहा जाता है नेश्ट पाबु जी पाबु जी का जो पाबु जी का जन्व हुआ कोलुमन फलोदी में हुआ पाबु जी के पिता जी का नाम धांदल जी राठोड था पाबु जी की गोडी का नाम क्या है केसर कालमी किनकी गोडी पाबु जी की नेश्ट पाबु जी का प्रतिक क्या है हाथ में बाला लिये अस्वा रही उटो के देवता लक्षमन के अवतार प्लैक रक्षक किने का जाता है पाबु जी को पाबु जी के अनुयाई क्या कहलाते है नेश्ट हम देखते हैं पाबु जी के अनुयाई कौन है वो है राइका या रेबारे जाती के लोग सबसे लोग प्रिय फड़ गिन की है पाबु जी की सबसे लंबी फड़ गिन की है देवनारायन जी की कभी कभी सबसे लोग प्रिय फड़ देवनारायन जी भी ऑप्सन में हो तो वो भी सही है नियाश्टम देखते है पाबु जी की फड़ गाते समय कौन सा वाद्य यंत बजाए जाता है वो है रावन हता रावन हता वाद्य यंत बजाए जाता है पाबु जी की फड़ गाते समय मली नाजी मली नाजी के पिता का नाम रावल सलखा था और उनकी माता का नाम था जीन दे क्या था उनकी माता का नाम था जीन द धिन को हराया था मलीनाच जी नहीं को से लोग देवता वगम सी बाटी के सिसे तता बविसे जिस दिस्टा थे नैक्स किस लोग देवता ने यूट से ने बड़े इस्तर पर हरी किरतन करे वह मलीनाच जी महेंवक के शासक और गाता कुछों गतंद अ करेता। मलीनाच जी कुंड़ा पंथ है वो उसके प्रणे था कौह थे मलीनाच जी मलीनाच जी नहीं कुंड़ा पंथ चलाया था यह तो हो गया राजस्तान के संथ पढ़ लिए अब हम देखते हैं राजस्तान के लोग देवता तो आपके जो सेलेबस में कुछ रामदेव जी गोगा जता है तो वो का जता है पाबु जी रामदेव जी गोगा जी मंगलिया मेहा ऐसे याद कर सकते हैं यह सब तो आपकी बूर्ड की किताब में पंड़ अ की पौरी वह地 गई यह वह क्या है धर्म के लिए धर्ण के लिए और खाइक के लिए जिनने हुआ उनकी रक्षा के लिए जिन मा पुष्णों ने संगर्ष किया हुने क्या का जाता है लोग देवता सबसे पहले हम देखते एक लाजी चार वाले लोग देटा किने में का जाता है कला जी को कला से राम देव जी के पिता का नाम नेतल देथा, रामदेव जी ने कामडिया पंत की स्टापना गीती, तेरत आले नित्ते कामडिया पंत की महिलाओ द्वारा किया जता है, रामदेव जी की स्तुति में किया जता है, इसमें वंजीर वाधियंत का प्रियोग होता है, रामदेव जी किसके समकाल इन थे, मली क्या है राम देव जी के भगत दवारा खीए जाने वाले जो बजन होता है वो ब्यावले और रिखिया क्या है » boilsन्दिस papien कि जाती के जो बखत जन है जो बखत Д्याहे रिखिया. हुआ दद्रेवा चूरू में हुआ था उसे क्या कहा जाता है तो आपके जो संत वाला टॉपिक है उसमें रामदेव जी गोगा जी वगर यह अलग से दिये गए है तो हमने वहां पर भी पढ़ा है और हम यहां पर भी पढ़ा है तो यह पढ़ रहे हैं एक वार आपका अपर इविजन और हो जाएगा छिक है तो जाहिड फिर किने ऐसा था औरमपाई को इस दिन मेला लगंता है तनर ँमात वहीं ऐता केमल दे जो कि पाबू जी की बती जी थी नेक्स्ट हम देखते है दिल्ली के सुल्तान फिरोद साहर क्योस है, नो गाण्ठो वाली गोगा राकडी बांदी जाती है, हल तथा आली की रक्षा के लिए नियाक्ष्टा गोगा जी के मेले कहां लगता है गोगा मेडी हन्मानगड में तथा गोगा जी की ओल्डी सांचोर में गोगा जी के मेले लगता है नियाक्ष्टा बिठ्टू मेहा के रावले में किसकी वीरता के बारे में बताये गया है गोगा जी की नेक्स्ट है तेजा जी का जन्म हुआ था खड़नाल नाबोर में हुआ था तेजा जी के पिता ताहर जी ततान की माता का नाम रामकूरी था तेजा जी की पतनी का नाम था पेमल तता तेजा जी का सुसुरार जी था पनेर लाच्छा गुजरी की गायों को बचायता तेजा जी ने जबकि देवल चारने की गायों को बचायता पाबु जी ने लाच्छा गुजरी थी उनकी गायों को बचायता तेजा जी ने और देवल चारने की गायों को बचायता पाबु जी ने नेश्ट है जीप पर सर्पगंस करते वे चित्र किनका है तेजा जी का नेश्ट है तेजा जी का पसु मेला लगता है परबत सर नागोर में तोलिया विरकिस्त लोगदेवता को कहता है तेजा जी को जबकि जाहिर पिर का जाता है गोगा जी को नेक्स्ट हम देखते हैं तेजा जी के चबुत्रे को थान, तेजा जी के पुजारी को गोडला कहते हैं, तेजा जी के मंदिर है परबत सर नागोर में और बासी दुगारी बूंदी में, तेजा जी की मित्यू कब हुई सुरसुरा किसंगड में हुई थी तेजा जी की प्रतिक क्या है हाथ में बाला ली अस्वा रोई मुटो के देवता लक्षमन के उतार रक्षक कौन थे मारवाण में सरपत्प मूड लाने का श्र रैका रेवारि जाती लोग वहें पाबुजी की सबसे कौन सा वाजियंत बजाए जाता है वो है रावन हता पाबु जी की जो फड गाते समय बजाए जाता है रावन हता ठीक है तो वाजियंत भी आपके सेलेबस में तो यह दो तो याद रखना कि तेरे ताली नित्ति में कौन सा वाजियंत होता है मंजीरा जबकि पाबु जी की फ प्रोष्द तुगलक फ्रोष्द तुगलक के सुभेदार निजाम अगे क्षिश्य नाम क्या था रूपा दे कुंदापन्थ के प्रनी था ते अब आगे लोग देवता में पढ़ है देव नारायांट जी जक सबसे लंबीट देव नारायांट जी के बगडावत कावे में किनका यसवगान किया जता है देव नाराण जी का बगडावत कावे में किनका यसवगान किया जता है देव नाराण जी का नेक्स्ट किस लोग देवता की फड़ पर भारत डाक विबाग ने डाक टिकट जारी किया है देव नाराण जी के फड़ पर दे टेवनाराइन जी का अंतिन स्य मेंु dripping के निकट देमाली इस्थान पर देव म्धिय देवनाराइन का मुख्य के मंदिर आसिन वारा के निकट स्वाई बहुत नामक इस्थान पर हैं already नदी के निकट इस्तित है नियाश्ट देव नारायंट जी के अन्य मंदिर कहा है जोदपुर या टोक में तथा देहमाली ब्यावर में इस्तित है नियाश्ट है मिहा जी मांगलिया मिहा जी मांगलिया का मंदिर कहा है बापनी जोदपुर में है मिहा जी मांगलिया अच्छे सकुन सास्त्री थे, लोगों की सायता करने के कारण लोग देता के रूप में प्रसिद हुए, मेहा जी मांगलिया जेसल मेर के राव रणक देव से यूद करते हुए वीर गत्ती को प्राप्त हुए, मेहा जी मांगलिया तो कहां था मेहा जी का तो बापनी में था ठीक है कहां बापनी और जबकि हडबू जी का है वो है बैंगटी में यह दो याद रखना तो मेहा जी को गुरु बालीनाथ जी तथा रामदेव जी आपस में दोनों क्या थे मौसेरब आई ते राव जोदा को मंडूर राव जुदा को मंदोर को मेवाड से मुक्त करवाने का आसिरवाद किनों ने दिया था हडबुजी ने दिया था किस लोग देता कि पत्नी सत्ती नहीं हुई थी तो ऐसे कौन से लोग देता थे जिनकी पत्नी सत्ती नहीं हुई थी वो है हडबुजी हडबुजी की पतनी सती नहीं हुई थी किस लोग देता कि गाड़ी की पूजा की जाती है वो है हडबुजी की पूजा इंपर्टेंट है कौन से लोग देता है उनकी गाड़ी की पूजा की जाती है हडबुजी की नेस्ट है भूरिया बाबा या गोतमेश फ्राफॉट राठोड नैक्ट हम देखते हैं तली नाथ जी तली नाथ जी। का जो मुख्यस्तान का हैं पंचो हैं जालोर में , मननाथ जी का हैं तिल्वर्ण बार्ड मेर मेर में। दू अलग अलग है एक तो है तली नाथ जी刃 अर एक और वाच dona में तो पहले देखते हैं केला देवी मंदिर कहां काली में और काली य। सी नदी के किनारे पर की रही काली नहीं है काली सील है ठीक है तो इसको शरी करना ये कौन सी नदी की किनार Canalikan की किनारे इस्तित देखते हैं इस मंदिर में क्या है महालक्ष्मी तथा चामुंडा माथा की प्रतिमौ आए है कहण कुला देवी को किया है महालक्षमी का उतार माना जटाए किला देवी किकी कुल देवी है करोली के यदुवंसी राज-परिवार की कुल देवी है केला देवी की नेत्य में, कासे वाद़ी जाता है, वह मंजीरा, दूसा क्या आ गया, जो, पाबू जी की भड़ गाते समय, कासा वाद्दी जाता रावन आधा, इस्टा, लंगूर या गीत गाते समय, किस वादी जाता है, वह अल्गोजा, ठीक है, अल्गोजा, ये तीन तो याद रखना, क पिला देवी को कभी मास का भोग नहीं लगता है जम्वाय माता का मंदिर है जम्वा रामगट जयपुर में जम्वाय माता आमिर के कछवाओं की कुल देवी है जम्वाय माता के मंदिर का निर्मान कराता कुछवा सासक दुलराय ने जम्वाय माता का मंदिर कहा है जंबू गि मेला लगता है मिला कभ लगता है नवरात्र हो में पहली तो कभ अश्वी नवराती दूशी चैत्र नवरात्री करनी माता बीकानेर के राठोडों की आरात्य देवी है अगहीं मंदिर ऽे रिवा ससीकर में इसी मता और और नागने ची मता और त्रिपूरा सुंदरी मता ये दोना अथाहरा उजान वाली लोति में है नेक्स हम देखता है ऐसी लोग मनिता है कि चुडू के जो धांदू गाम है उसमें दो भाई बेनते जीन और हर्ष दो भाई बेनते जीन माता को तो का जाता है जुडगा का अवतार हर्ष को का जाता है भैरों का अवतार जीन माता का असली नाम था जैनती माला सीकर के चाह स्वाड़ा के उम्राई गाव में तृपुरा सुंदरी माता को अठारा बुच्वावली देवी है तृपुरा सुंदरी माता को जगत का बीच परम सिव का दरपन या तिपुर सिव की भारिया भी कहा जाता है नेक्ष्ट हम देखते हैं पांचाल समझ की कुल देवी कौन है पूरा सुंदरी माता नेक्षł सिटला माता को क्या कहाता है सेडल माता महा मां माता टता हमात्रलक्षी का देवी भी कहा जाता है शीतला वाता का मंदिर कहा है तो है चाक्सु झैपूर की सीड़ उंगरी पर सिट्जत aik को मंदिर का निर्मामां अमादो सिंग ने करा र Assam encountered है है हर्बूजी वयाल गौभी मेले के संबनाईy सितना माता से कौण सी लोग देवी है जिन खंडीत मूर्ती की पुजा की जाती है, वह है सीतला माता। जोद्पुर मेर्च तेथ elegante apply work है跟大家 यह याम pro जो थान है उसमें मूर्टी नहीं होती और उस थान को क्या का जाता है बड़ेर तो क्या है आई माता का थ्यान है जिसमें की मूर्ती नहीं हो थान या मंदिर की कुल देवी है आववा के ठाकुर कुसाल सिंग की कुल देवी है उनके दस सीर तथा चौपन हाथ है ठीक है तो दस सीर तथा चौपन हाथ है कि इनके सुगाली माता के दस सीर और चौपन हाथ है इनकी मूर्ती पाली के संग्राले में रखी भी है नैस्ट है चौथ माता का म उस मंदिर का नियर्मान कराये था चछदेव्यल्स. आई पुर में आवरी माता, आवरी माता का मंदिर है निकुंब चित्तोड में हिस्ते ते, कहां हिस्ते ते, निकुंब चित्तोड में, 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 निकुं लिए और सीला देवी माता किया है इसे बित का निर्मान किस ने करवाए था और वह उनकी मूर्ति कहां से लाए थे बंगाल से ले करके आये थे तो सीला देवी है, आमेर के कच्छवा वंस की इस्ट देवी है, इनका निर्मान मांसी अप्ततम ने करवाय था और इनकी मूर्ती बंगाल से लेकर कर आये थे किस देवी को ड्याई प्याला सराब चटती है, वो है सीला देवी माता जिनका मंदिर कहा है, जैपुर में माता को क्या भी का जता है, महोदरी माता या महिश्या सुर मर्दिनी कहा जता है, इनका मंदिर कहा है, जालोर के मोदरा नामकिस्तान में, जालोर के सोनगरा चहवानों की कुल देवी है, आसा पुरा माता, नागनेची माता, जोदपुर के राठोडों की कुल देवी है, और य इन्जनु के उद्यपूर वाटी में और यह खंडेल वालों की कुल देवी है। तो सक्राय माता किनकी कुल देवी है। खंडेल वालों की कुल देवी है। तो स्वांगिया माता को आवड माता आयर माता या हिंगलाज माता कही अवतार मना जाता है नेस्ट है सुगन चिडी का स्वरुप किने माना जाता है आवड माता को मना जाता है जेसल मेर के बाटियों द्वारा पूजा की जाती है किन देवियों की आवड माता या आयर माता की हिंगलाज माता की स्वांगिया माता की कौन कौन सी देवियों की पूजा की जाती है एक तो आवड माता या आयर माता नेक्स्ट है हिंगलाज माता, तीसरी है स्वांगिया माता, इन देवियों की पूजा की जाती है, जिसल मेर के बाटियों द्वारा, नेक्स्ट है तन्नोट माता, तन्नोट माता का मंदिर कहा है, इस्तित है, जिसल मेर मेर में, और थार की वैसनों देविय किने का जाता है, तन बान माता को क्या भी का चाता है ब्रह्मानी माता तो इनका मंदिर का है यह उदेपूर के सिसोधिया की कुल देवी है तो उदेपूर के सिसोधिया वंस है उनकी कुल देवी कौन सी है वह है बान माता उदेपूर के सिसोधिया वंस की कुल देवी है बान माता नेक्ष्ट है कि चितोड में भी इनका मंदिर है और इनका मंदिर कहां पर भी है सोर्शन बारा में भी है इनकी सवारी क्या है हंस है ब्रह्मानी माता का सवारी क्या है बहंस है और ऐसी कौन सी देवी है जिनकी पूट की पूजा की जाती है वह है ब्रह्मानी माता तो ऐसी कौन सी देवी है जि प्रतिहारों की ज्वाला माता का मंदिर कहा है जोपनेर जैपुर में और यह खंगारोतों की कुल्डेवी है अगर आपको उमारे ये वीडियो अच्छे लगा तो वीडियो को लाइक करो ज्यदा से ज्यादा से शेयर करो और हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करो